जय हिंद, वंदे मातरम। RJs सूचना केंद्र पटना बिहार के युवा टोली का सदस्य मैं वैभव आप सभी RJs भाई बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। RJs सूचना केंद्र बिहार पटना के प्रभारी महोदय डॉक्टर ओम प्रकाश झुंझुनवाला जी द्वारा आज मुझे एक कहानी कहने का अवसर प्रदान किया गया है। तो आइए हम सब मिलकर इस कहानी का आनंद उठाएँ और इससे सीख लें।
महाराज विश्वामित्र एक बार महर्षि वशिष्ठ से मिलने के लिए उनके आश्रम गए। वहाँ उन्होंने कामधेनु गाय की शक्ति देखी तो वे महर्षि वशिष्ठ से उसे मांगने लगे। महर्षि ने जब मना किया तो वो युद्ध करने के लिए तत्पर हो गए। कामधेनु गाय की शक्ति से विश्वामित्र पराजित हुए और उनकी समस्त सेना मार दी गई। एक बड़े साम्राज्य का शासक और महान योद्धा होने के बाद भी विश्वामित्र एक निशस्त्र महर्षि वशिष्ठ से पराजित हो गए। तो उन्हें लगा कि उनका क्षत्रित्व वशिष्ठ के ब्राह्मणत्व के आगे तुच्छ है। सो युद्ध से बचे अपने एकमात्र पुत्र को राजा को सौंप के वे ब्राह्मणत्व की प्राप्ति हेतु तपस्या करने लगे। विश्वामित्र की लंबी तपस्या को देखकर देवराज इंद्र ने उनकी तप शक्ति की परीक्षा लेने के लिए अप्सरा मेनका को भेजा। मेनका ने जब विश्वामित्र के पास पहुँची तो वो उन पर मोहित हो गए और इस प्रकार उनकी तपस्या भंग हो गई। तब कामातासुर विश्वामित्र दस वर्षों तक उसके संग गृहस्थ के रूप में रहे। फिर जब मेनका उन्हें छोड़कर चली गई तो उन्हें स्वयं अनुभव हुआ कि वे ब्राह्मणत्व के योग्य नहीं हैं। यदि एक अप्सरा के सौंदर्य से मोहित होकर वे अपने धर्म पर अडिग गए तो कैसा ब्राह्मणत्व? वह पुनः तपस्या में लग गए। विश्वामित्र के तप को जब एक लंबी अवधि बीत गया, तब देवराज ने पुनः उनकी परीक्षा लेने के लिए रंभा को भेजा। विश्वामित्र अब तक अपनी काम वासना को जीत चुके थे, इस बार रंभा के कुचक्र में वे नहीं फंसे। उन्होंने क्रोध में रंभा को एक हजार वर्ष तक पत्थर की मूर्ति हो जाने का श्राप दे दिया। विश्वामित्र ने काम को तो जीत लिया था, पर उन्होंने अनुभव किया कि वे फिर भी पराजित हो गए। इस बार काम से नहीं, क्रोध से। रंभा तो देवराज की अनुचरी थी और वह तपस्या की परीक्षा के बनाए गए नियमों के अनुसार उनके पास आई थी। फिर उसे श्राप देना कहीं से उचित नहीं था। वे समझ गए कि उन्होंने अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उन्हें और भी कठिन तप करना पड़ेगा। हर ओर से दुर्गुणों से घिरा मनुष्य एक दुर्गुण से स्वयं को मुक्त करता है तो दूसरों से पराजित हो जाता है। स्वयं के हर दुर्गुण से मुक्त कर लेना विश्वामित्र जैसे ऋषि के लिए एक अत्यंत दुष्कर कार्य था।
वे एक बार फिर लंबी तपस्या में लीन हो गए। इस बार उन्होंने काम के साथ साथ क्रोध को भी जीत लिया। इस तरह बार बार पराजित होने के बाद अंततः ब्रह्मदेव की कृपा से उन्हें ब्रह्मर्षि होने का वरदान मिला। पर क्या इतनी लंबी तपस्या के बाद वे ब्रह्मर्षि हो सके? नहीं, क्योंकि उन्होंने अपनी पूरी तपस्या ही वशिष्ठ से द्वेष के कारण की थी। किसी ईर्ष्या या प्रतिशोध में किया गया पवित्र कार्य का फल भी शुभ नहीं होता है। तभी ब्रह्मदेव से वर पाने के बाद भी विश्वामित्र लोक में ब्रह्मर्षि की प्रतिष्ठा नहीं प्राप्त कर सके। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम। ये थी RJS सूचना केंद्र पटना की प्रस्तुति। जय हिंद।